चलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy के हिडन गैजेट्स के बारे में बताने वाला हूँ, या फिर बोल सकते हैं मैं आपको कुछ हिडन गैजेट्स बताने वाला हूँ जो कि आप Samsung Galaxy में इसको यूज करेंगे तो आपको बहुत अच्छा फायदा होने वाला है, या बोल सकते हैं जो आपके टास्क है आप बहुत इजीली उसके थ्रू कर सकते हैं। ये हिडन गैजेट्स आपको कहाँ मिलेंगे, कैसे आप उसको यूज करेंगे, आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको हिडन गैजेट्स के बारे में बताने वाला हूँ। पहले मैं आपको उसको यूज बताऊंगा और उसको बाद में कैसे आप उसको इनेबल करेंगे वो आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला जो सबसे मेरा बहुत ही फेवरेट है, जिसके लिए मुझे लोगों ने बहुत बार पूछ चुके हैं भाई आप ये करते कैसे हो, तो वो है मेरा फेवरेट स्क्रीनशॉट लेने का। आप देखेंगे मैं ऊपर की तरफ यहाँ स्वाइप करूंगा और ये स्क्रीनशॉट ले लिया गया है। मैं कोई सी भी ऐप में हूँ या कहीं भी हूँ, लाइक मैं यहाँ पर आ गया हूँ और मुझे स्क्रीनशॉट लेना है, मैं ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा और मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। इसके लिए मुझसे बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा भाई तुम करते कैसे हो। तो सबसे पहला यूजफुल गैजेट तो ये है। उसके बाद दोस्तों सेकंड गैजेट बताने वाला हूँ, वो भी बहुत काम का है। वो ये है, मान लो हम ये वाली ऐप यूज कर रहे हैं और हमें इसको मल्टीटास्किंग में यूज करना है, तो हम पहले क्या करते थे, हम यूं नीचे स्वाइप करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ डॉट पे जाएंगे, फिर हम इसको करेंगे ओपन इन स्प्लिट व्यू में, तब हम मल्टीटास्क पे इसको यूज कर सकते हैं। बट एक गैजेट के थ्रू आप बहुत ही सिंपल कैसे कर सकते हैं। अब मैं यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर मल्टी विंडो ओपन हो गया है। अब मैं यहाँ पर कुछ भी पैरेलल में ओपन करना चाहूँ तो यहाँ पर ओपन कर सकता हूँ। आप देख रहे हैं दोनों विंडो यहाँ पर चल रही है। तो सेकंड जो यूजफुल फीचर था वो ये था, मतलब सेकंड जो गैजेट था बहुत ही शानदार, जो मुझे बहुत पसंद है वो ये था। उसके बाद दोस्तों मैं थर्ड यूजफुल गैजेट बताने वाला हूँ, जो कि है आपको अगर मान लीजिए आपने कुछ देखी, जैसे क्विक पैनल आपको देखना है या फिर आपने देखना है कि कौन कौन सी आपने ऐप रिसेंट्स में थे और आपको स्विच करके जाना है। लाइक मान लो मैंने यूं करा और आप देखेंगे मेरे पास बहुत सारी यहाँ पर ऐप्स रिसेंट ऐप्स खुली है और मुझे मान लीजिए मुझे यहाँ कोई बीच वाली ऐप में कहीं जाना है, तो मुझे क्या करना पड़ता है, एक एक करके चूज करके जाना पड़ता है। बट आप इसके थ्रू इजीली जा सकते हैं। आप देखेंगे ये सारी ऐप्स आ गई हैं। आपको किसी भी ऐप में जाना है, लाइक मुझे व्हाट्सअप पे जाना है तो मैं सीधा क्लिक करूंगा, यहाँ करने के बाद तो मैं सीधा वहां पर व्हाट्सअप पे पहुंच जाऊंगा। तो मतलब आप जितने भी आपने रिसेंट ऐप खोले होंगे सब आपको यहाँ पर इजीली मिल जाएंगे और आप कहीं भी जा सकते हैं, बहुत ही स्मूथली आप यहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने इनेबल कैसे करें लास्ट में बताने वाला हूँ दोस्तों, तो वीडियो स्किप मत करिएगा। तो यह हो गया थर्ड। उसके बाद दोस्तों फोर्थ बताने वाला हूँ जो कि है और, और शानदार फीचर्स। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा, आप देखेंगे मुझे यहाँ पर मिल रहा है होम की, रिसेंट की, वॉल्यूम अप की, वॉल्यूम अप हो जाएगी, यहाँ डाउन करूंगा डाउन हो जाएगी, शो नोटिफिकेशन पर करूंगा तो शो नोटिफिकेशन आ जाएगी, और यहाँ पर मैं ऊपर कर रहा हूँ स्क्रीन ऑफ करूंगा तो स्क्रीन ऑफ हो जाएगा।
तो ये यहाँ पर ऐसे वर्क करेगा। और अगर मैं किसी पर्टिकुलर जैसे इंटरनेट ऐप एक्सप्लोरर वाली ऐप पे आ गया हूँ, या बोल सकते हैं Samsung के इंटरनेट ब्राउजर पे आ गया हूँ, और अगर मैं ऊपर की तरफ स्वाइप करूंगा तो अब देखेंगे आप मुझे यहाँ पर क्या ऑप्शन देने वाला, अलग तरीके से यहाँ पर ऑप्शन देगा, new tab, close tab, previous tab, next tab, move forward और मेन्यू की। जैसे मेन्यू पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं गूगल क्रोम पे जाऊंगा तो वहां पर भी ये मुझे अलग से ही टास्क बताने वाला है। आप देखेंगे यहाँ पर भी मूव की ये सब चीज़ें टास्क आने वाले हैं। तो ये अलग-अलग ऐप में अलग-अलग तरीके से ये काम करता है। अगर मैं किसी और ऐप में जाऊंगा, लाइक मैं यहाँ पर आ गया हूँ प्ले स्टोर पे, और अब मैं इसको स्वाइप करूंगा तो आपको ये ऑप्शन मिलेंगे और आप यहाँ से इसका कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इनके गैजेट को इनेबल कैसे करना है, मेन चीज़ तो ये है। अब उसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल के जाना है गुड लक ऐप में। अगर आपके पास गुड लक ऐप नहीं है, आपके मोबाइल में नहीं है, तो भी ये शायद आपके मोबाइल में सपोर्ट कर सकता है। अगर आपके पास गुड लक ऐप है तो आपको गुड लक ऐप में जाना है। गुड लक तो गुड लक ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है my family वाले ऑप्शन पे। फैमिली में जाएंगे तो आपको एक ऐप मिलेगा one hand operation plus, आपको दिख रहा होगा, ये आपको मिल जाएगा गैलेक्सी स्टोर पे भी। अगर आपके पास वो सपोर्ट नहीं करता गुड लक ऐप तो आप गैलेक्सी स्टोर पर देखेंगे तो मे भी हो सकता है ये आपको मिल जाए, क्योंकि कुछ डिवाइस पे अवेलेबल थी, लाइक जैसे मेरे सेवन, मेरा Samsung ए थर्टी एस जिसमें गुड लक का सपोर्ट बहुत बाद में आया था, बट मैं उससे पहले भी उस ऐप उसमें यूज़ कर रहा था, क्योंकि उसमें ये वाली ऐप सपोर्ट कर रही थी। आप इसको प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और चाहे तो अपने गैलेक्सी स्टोर के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया, इसको डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करने के बाद आपको करना क्या है, उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर ओपन करने के बाद आप यहाँ पर आप क्या लगा सकते हैं, लाइक लेफ्ट हैंड पे, जैसे कि आप देखेंगे मैंने लेफ्ट हैंड पे लगा के रखा है। अगर मैं सिंपल स्वाइप करूं तो बैक हो जाए, तो ये बैक हो गया। और मैंने ऊपर डायलिंग अप पे लगा के रखा है कीबोर्ड शॉर्टकट्स। आपको इतने सारे यहाँ पर शॉर्टकट्स मिल जाएंगे। आप यहाँ पर कुछ भी गैजेट्स को यूज कर सकते हैं। जरूरी नहीं जो मैंने लगाया आप वो लगाइए। आपको और लगता है कि यार मेरे यूजफुल के लिए ये है तो आप उसको लगा सकते हैं। मेरे को जो यूजफुल के थे मैंने वो लगा लिए, आपको जोन सा और कोई अदर यूजफुल है आप वो भी लगा सकते हैं। तो जैसे कि ऊपर गया और मैंने यहाँ पर कीबोर्ड शॉर्टकट्स को लगा दिया। अब मैं बैक आऊंगा, मैं ऊपर करूंगा तो ये कीबोर्ड शॉर्टकट्स आ रहे हैं। ऐसे ही अगर मैं नीचे की तरफ आऊंगा, मैंने यहाँ पर लगाया है टास्क फ्यूचर। अगर आपको लगता है यार टास्क फ्यूचर मेरे को जरूरत नहीं है, मुझे नहीं लगाना, तो आप यहाँ पर कुछ भी लगा सकते हैं। जितने भी आपको इतने सारी चीजें दिख रही है आप यहाँ पर कुछ भी यूज कर सकते हैं। तो ये तो हो गया यहाँ पर। उसके बाद ऐसे ही अगर मैं बाहर आऊंगा, मैं जाऊंगा राइट हैंड पे। राइट हैंड पे मैंने लगा के रखा है, अगर सिंपल स्वाइप करूं तो बैक हो जाए ऐसे ही, और ऊपर की स्वाइप करूं तो मैंने लगा दिया स्क्रीनशॉट, जो कि बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लगता है यार मुझे ये नहीं चाहिए, आप कुछ और लगाना तो आप यहाँ पर कुछ और भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर जाएंगे नीचे, मैंने यहाँ पर लगा के रखा है नीचे की तरफ स्वाइप में स्प्लिट स्क्रीन व्यू। अगर आपको लगता है स्प्लिट स्क्रीन व्यू नहीं चाहिए, अब मुझे यहाँ पर और कुछ लगाना हो तो आप देख लीजिए आपको यहाँ पर क्या लगाना है।
जो भी आपको लगाना, लाइक मान लो मैंने यार यहाँ पर लगा दिया स्क्रीन ऑफ, मैंने स्क्रीन ऑफ लगा दिया, ठीक है। अब मैं जब भी यूँ नीचे की तरफ स्वैप करूँगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। तो ये भी काम का फीचर है, हमें बार बार लॉक की प्रेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम डायरेक्ट यहाँ से स्वैप करके उसको यहाँ से स्वैप करूँगा और वो लॉक हो जाएगा। तो ये जो गैजेट्स बताए मैंने, इसमें बहुत सारे, इसमें आपको इसके अंदर इस वन हैंड ऐप के अंदर आपको बहुत ज़्यादा गैजेट्स मिल जाएंगे, जिसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने पूरे गैजेट्स का यूज़ बताया। आज की वीडियो में मैंने जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो गैजेट्स लगते हैं, जो मुझे लगता है कि यार बहुत यूजफुल गैजेट्स है, मैंने उसके बारे में बताया। हो सकता है कि आपको इस गैजेट्स के बारे में पता हो, बट मुझे लगता है काफ़ी हद तक लोगों को इस गैजेट्स के बारे में नहीं पता होगा। अगर आपको और सीखना है कि इसमें और क्या-क्या कर सकते हैं तो उसका वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप चाह के उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये पहले पता था या नहीं था, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। इसमें और एक चीज़, आप यहाँ से बैक आएंगे, अब आप इसकी विड्थ भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप देखो दिख रहा होगा यहाँ पर ब्लू ब्लू कलर की लाइट्स आ रही हैं दोनों तरफ। तो अगर आपको लगता है कि यार मेरे यहाँ छोटे से में काम नहीं चल पाएगा, तो आप विड्थ भी बढ़ा लीजिए ताकि आप इजीली उसका यूज़ कर सके, आपको प्रॉब्लम ना आए। तो आप यहाँ से इसकी विड्थ भी सेट कर सकते हैं, यहाँ पोजीशन का भी थोड़ा बहुत ऊपर अंतर कर सकते हैं। ऐसे ही नीचे की तरफ आएंगे गैजेट सेटिंग पे, तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी कुछ सेटिंग्स, एंगल्स आपको यहाँ पर सेट कर लेना है। मेन चीज़ ये है भैया, ये गैजेट्स का यूज़ है और बहुत शानदार ये वाला फीचर है। मैं बहुत टाइम से इस फीचर्स को यूज़ कर रहा हूँ। स्क्रीनशॉट वाला मुझे तो बहुत ज़रूरी है यार, स्क्रीनशॉट लेना रहता है, कौन बार बार दो क्लिक करेगा और कौन बार बार ये पॉम सेंसर करेगा, वो चलता ही नहीं है मुझसे, तो बहुत मुश्किल से पाम सेंसर चलता है, तो इसलिए मैंने इसको यूज़ करके रखा हुआ है। <clears throat> तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी या फिर ये वाले फीचर्स आपको पहले पता थे या नहीं थे। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें। मेरे चैनल को 98% लोग ऐसे हैं जो मेरे चैनल Subscribe नहीं कर रहे हैं, मेरी वीडियो देखते जरूर हैं पर मेरे चैनल Subscribe नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों ऐसा ना करें, मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.